हेलो फ्रेंड्स, चलिए आज हम बनाते हैं मटर पनीर की बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी। यहाँ मैंने लिया है पनीर ढाई सौ ग्राम के लगभग और ढाई सौ ग्राम के लगभग, दो सौ ग्राम के लगभग यहाँ मटर है। इसमें आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं अपनी क्वांटिटी के हिसाब से। यहाँ मैंने आठ दस कली लहसुन ली है, चार काजू के पीस लिए हैं, एक तेज़ पत्ता, एक कटा हुआ टमाटर, अदरक के कुछ टुकड़े लिए हैं, दो तीन प्याज काट के लिए हैं और हरी धनिया कटी हुई। यहाँ मैंने दो चम्मच, बड़े चम्मच मलाई ली है, थोड़ा सा जीरा, काली मिर्च और हम और मसाले भी अभी इसमें ऐड करेंगे गरम मसालों में। अगर आप गरम मसाले का पाउडर ऐड करना चाहते हैं तो आप पाउडर ऐड कर सकते हैं। मैंने इसमें खड़े मसाले ऐड किए हैं। तो सबसे पहले हम टमाटर को थोड़ा सा, टमाटर और प्याज का पेस्ट बनाना है हमें, तो उसको थोड़ा सा पका लेंगे और उसको मैसी होने तक पकाएँगे, उसके बाद उसका पेस्ट बनाएँगे। तो यहाँ बहुत थोड़ा सा ऑयल डाला मैंने, थोड़ा सा ही डालना है क्योंकि अभी हम सब्ज़ी नहीं बना रहे हैं। और इसमें डाल देंगे तेज़पत्ता, बहुत हल्का सा क्रैकल करेंगे, कलर नहीं चेंज होना। अदरक, काजू डाल के भून लेंगे, लहसुन भी डाल देंगे। अगर आप लहसुन प्याज नहीं डालते हैं तो आप उसको स्किप कर सकते हैं। इसको थोड़ा सा भूनेंगे, उसके बाद इसमें हम और सामग्री ऐड करेंगे। तो यहाँ लहसुन प्याज भुन गए, हम प्याज को डाल देंगे। प्याज को हमें यहाँ भूनना नहीं है, बस थोड़ा सा उसका कलर चेंज होने तक पकाना है, फिर उसमें टमाटर ऐड कर देंगे और इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद थोड़ा सा सॉल्ट डाल देंगे हम इसमें, जैसे ही आसानी से पक जाए, नमक डालने से पानी छूटता है और थोड़े जल्दी पक जाते हैं। अब इनको थोड़ा सा पका लेंगे ढक के। उसके बाद इनका देखिए मैंने पका लिया है, काफ़ी पक चुके हैं। अब मैंने एक मिक्सर जार लिया, इसको थोड़ा ठंडा कर लेंगे, गर्म बिल्कुल भी नहीं पीसेंगे। और मिक्सर जार में निकाल के इसका हम एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे। आप ध्यान रखें कि इसको ठंडा हो जाने पे ही इसको पीसें। तो इसमें इसमें हमने थोड़े से मसाले ऐड किए हैं। इसमें से एक दालचीनी, चीनी का टुकड़ा, आठ दस काली मिर्च, थोड़ा सा साजीरा और एक बड़ी इलायची, जायफल, तीन चार लौंग और थोड़ा सा जीरा, दो इलायची डालेंगे छोटी और आधे चम्मच के लगभग हम इसमें जीरा ऐड करेंगे। ये सारे मैंने गरम मसाले ऐड कर लिए हैं। अब इसी में इन, इन सबको एक साथ में इनका पेस्ट बना कर तैयार कर लेंगे। अगर आप पाउडर, गरम मसाले का पाउडर डालना चाहते हैं तो आप इसमें सिर्फ प्याज, लहसुन, काजू इन सबको पीस के भी इसका पेस्ट बना सकते हैं। मैंने इसमें मसाले ऐड किए हैं, इससे इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है क्योंकि ये ताज़े मसाले होते हैं। यहाँ मैंने कढ़ाई को चढ़ा के थोड़ा सा तेल डाला है और उसको अच्छे से उसमें मटर को हम भून लेंगे। अगर आप मटर को कच्ची डालना चाहते हैं तो भी डाल सकते हैं। मैं भी अक्सर नहीं भूनती हूँ, लेकिन मैंने आज इसमें थोड़ा सा इसको भून दिया है।
हाँ अगर फ्रोज़न मटर है आपकी, ये तो ताज़ी मटर है तो ये पकने में थोड़ा टाइम भी लेगी। अगर आपके पास फ्रोज़न मटर है तो आप उसको गर्म पानी से अच्छे से धुल के उसको ज़रूर भूनें, थोड़ा सा उसका टेस्ट अलग होता है। फिर मैंने थोड़ा सा ऑयल और डाल लिया इसी में। उसी कढ़ाई में डाल देंगे एज it is और उसके बाद डालेंगे हम इसमें आधा चम्मच जीरा और थोड़ी सी हींग। एक चुटकी हींग डालेंगे, आधे चम्मच जीरा डालेंगे। ऑयल मैंने सरसों का डाला है। आप इसमें जो भी चाहते हैं, आपके पास यूज़ करते हैं किचन में अपने, उसको आप ऐड कर सकते हैं। उसके बाद सारे पेस्ट को डाल के अच्छे से इनको हम भून लेंगे जब तक ये कढ़ाई ना छोड़ दें, मसाले भुन जाएँगे कायदे से, उसके बाद हम बनाएँगे। देखिए मसाले पक चुके हैं, काफ़ी कढ़ाई छोड़ रहे हैं थोड़ा सा। मसालों को अच्छे से भूनें, धीमी आंच पे भूनें, तभी सब्ज़ी में अच्छा टेस्ट आता है। यहाँ मैंने दो चम्मच मलाई जो रखी थी उसको भी ऐड कर लिया है। इसको भी थोड़ा सा मिक्स करके अच्छे से भून लेंगे जिससे मलाई में लम्स ना रह जाए। आप मलाई की जगह यहाँ बटर भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ मेरे पास एक चुटकी चीनी है, बहुत थोड़ी सी डालें, इससे सब्ज़ी का टेस्ट मटर पनीर का बहुत ही अच्छा आता है। अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो नहीं डालें। और यहाँ मैंने मिर्चा, आपने देखा होगा मैंने कोई भी मिर्च का यूज़ नहीं किया है, लाल मिर्च, हरी मिर्च, क्योंकि मैंने, मुझे इसे तीखा बिल्कुल भी नहीं बनाना है। आप इसमें मसालों में ही दो लाल मिर्च डाल सकते हैं अपने क्वांटिटी के हिसाब से। मटर को भी डाल के मैंने भून लिया है मसालों में। भुनी मटर मेरी पहले से है, इसलिए नहीं भुना है। अगर आप मटर को नहीं भून रहे हैं तो मसाले के साथ उसको अच्छे से भून लें। और डाल दिया है मैंने पानी। ऊपर से डालेंगे हम एक चम्मच पनीर मसाला और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। मुझे और कोई मसाला नहीं डालना है क्योंकि मैंने पीस लिया है। अगर आपने मसाले को नहीं पीसा है कोई तो आप इसमें गरम मसाला, पनीर मसाला और सब्ज़ी मसाला ऐड कर सकते हैं। देखिए इसकी थिकनेस कितनी अच्छी है और ये पक चुकी है। काफ़ी देर से बॉयल हो रही है। धीमा करके मैंने पका लिया है पाँच मिनट। अब इसमें पनीर भी ऐड कर देंगे और उसके बाद एक बार इसको और ढक के पकने देंगे, जैसे पनीर भी एब्ज़ॉर्ब कर ले उसमें। देखिए यहाँ पनीर को भी मैंने दो मिनट ढक दिया था, इसको भी ओपन कर दिया है। कितनी अच्छी सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। इसकी थिकनेस भी अच्छी है। अगर आप और थिक कर रखना चाहते हैं तो इसको और थोड़ी देर पका सकते हैं या कम पानी डाल सकते हैं। यहाँ मैंने धनिया की पत्ती डाल के इसको मिक्स कर दिया है और अब हम इसको सर्विंग बाउल में पलट लेंगे, निकाल लेंगे। देखिए कितनी यमी और टेस्टी लग रही है। देख के आपका भी खाने का मन हो रहा हो तो मटर का सीज़न है, एक बार बना के ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करके मेरे कमेंट में बताएँ कि आपको कैसी बनी, कैसी लगी। और अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Bye bye.